नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। और दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि आजकल मैं आपके लिए ढेर सारे मोबाइल फ़ोन के सजेशंस लेकर आ रहा हूं, जिन्हें कि आप अलग-अलग रेंज में खरीद सकते हैं। इससे पहले भी मैंने काफ़ी सारी वीडियोस बनाई हैं नोकिया पर, सैमसंग पर और भी बहुत सारी ब्रांड्स पर, रियलमी वगैरह पर। तो वहाँ पर मैंने आपको अलग-अलग कैटेगरी में समझाया है कि अगर आपका बजट दस हज़ार के आसपास का हो, बीस हज़ार के आसपास का हो, या इस तरीके से काफ़ी सारे स्लॉट्स वगैरह दिए हैं। और अभी पिछली कुछ वीडियो आई थी, उसमें मैंने आपको जो ऐसे फ़ोन जो सात हज़ार की रेंज में, रेंज के आसपास आते हैं उनके बारे में बताया था। तो आज की हमारी वीडियो भी कुछ ऐसी होने वाली है जहां पर मैं आपको वीवो के कुछ ऐसे फ़ोन्स बताने वाला हूं जो कि आपके दस हज़ार के आसपास के रेंज में दिखाई दे जाएंगे। दोस्तों, ऐसे पांच फ़ोन है मेरे पास इस छोटी सी लिस्ट में, जो कि मैंने बहुत ही जो है मेहनत के बाद तैयार की है। चूँकि वीवो में आजकल देखा जाए तो सारे जो मॉडल्स आ रहे हैं वो काफ़ी ज़्यादा महंगे महंगे आ रहे हैं, ऐसे में सस्ते मॉडल ढूंढना थोड़ा सा मुश्किल भरा होता है। तो दोस्तों चलिए शुरुआत करते हैं अपने इस वीडियो की, लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा। तो चलिए देखते हैं कि कौन-कौन आते हैं इस लिस्ट में। लेकिन उससे पहले आपसे एक थोड़ा सा डिस्क्लेमर देना चाहूँगा कि दोस्तों ये कोई रैंकिंग नहीं होती है, ये सिर्फ आपके लिए सजेशन है, इन्हें आप अपने हिसाब से एक्सेप्ट कर सकते हैं या फिर पूरी तरीके से डिनाई भी कर सकते हैं। ये कोई भी रैंकिंग नहीं है कि जो मैंने पहले बताया वो फर्स्ट है, जो सेकेंड नंबर पर बताया वो सेकेंड है। ये सिर्फ एक कलेक्शन है पाँच फ़ोन्स का, जो कि आपको मैं एज ए सजेशन आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए देखते हैं कि कौन-कौन रहते हैं इस मोबाइल फ़ोन की लिस्ट में। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहला हमारी लिस्ट में आता है वीवो का U10। अ, दोस्तों अगर हम लोग बात करते हैं यहाँ पर कि वीवो की वाई सीरीज़ से अगर हम कंपेयर कराएं तो वीवो की यू सीरीज़ उतनी ज़्यादा पॉपुलर नहीं हो पाई। इसका एक रीज़न ये था कि इसके ज़्यादा से ज़्यादा फ़ोन जो है आपके जो है ऑनलाइन बिके, ऑफलाइन जब मार्केट में आए वगैरह भी तब ये इतना ज़्यादा हाइप नहीं बना पाए। लेकिन पर्सनली अगर हम बात करें तो वीवो की यू सीरीज़ बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन थी। अगर आप इसके फीचर्स सुनेंगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा मज़ा आएगी। तो सबसे पहले मैं बताता हूँ, six point three five inches की यहाँ पर I P S L C D display रहती है। वहीं स्नैपड्रैगन 665 प्रोसेसर देखने को मिलेगा। इसमें आपको ट्रिपल कैमरा का सपोर्ट दे रखा होता है जो कि आपके thirteen plus eight plus two mega pixel के रहेंगे और साथ ही एट मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दे रखा होता है। तो ये बेसिक सी कॉन्फ़िगरेशन यहाँ पर मिलती हैं। वहीं दोस्तों इसमें पाँच हज़ार एम एच की बैटरी मिल जाती है जो कि आपकी फास्ट चार्जिंग को भी सपोर्ट करेगी और साथ ही बॉक्स के अंदर आपको फास्ट चार्जर भी मिल जाएगा। यानी कि एक तरीके से अगर आप देखेंगे सारे जो बेहतरीन फीचर्स हैं, चाहे ट्रिपल कैमरा का हो, चाहे फास्ट चार्जिंग का हो, चाहे पाँच हज़ार एम एच की बैटरी का हो, ये सब कुछ आपको इसमें देखने को मिला है। और कीमत भी बहुत, बहुत ज़्यादा नहीं रहती है, आप आसानी से इसे आठ से, आठ से नौ हज़ार की रेंज में ले सकते हैं। अगर आप इसका तीन जी बी रैम वाला वेरिएंट लेते हैं तो ये आपको और भी सस्ता मिल जाएगा। तो ये एक कमाल का यहाँ पर फ़ोन रहता है जो कि मुझे पर्सनली काफ़ी ज़्यादा पसंद आया है। दोस्तों अगर आप इनकी अनबॉक्सिंग वगैरह कुछ भी दे, देखना चाहते हैं, इनमें बताए गए किसी भी फ़ोन की या फिर कंपैरिजन देखना चाहते हैं तो सभी के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएंगे, तो एक बार उसे जरूर चेक कर लीजिएगा। दोस्तों लिस्ट में अगला हमारे पास है वो रहता है आपका वीवो का Y11।
दोस्तों वीवो की तरफ से आने वाला ये फ़ोन 6.35 इंचेस की आईपीएस एलसीडी पैनल के साथ आता है। स्नैपड्रैगन 439 देखने को मिलेगा। प्रोसेसर थोड़ा सा नीचे चला जाता है यहाँ पर। वहीं दोस्तों यहाँ पर डुअल कैमरास मिल जाते हैं, वो रहते हैं आपके 13 प्लस 2 मेगापिक्सल के। तो मुझे अगर बात करी जाए वीवो का Y11 और U10 में बहुत ज़्यादा प्राइस में अंतर नहीं है, लेकिन कैमरा में एक बड़ा अंतर आ जाता है। बैटरी यहाँ पर सेम ही रहेगी, यहाँ पर आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी मिल जाती है, लेकिन प्रॉब्लम वाली बात यह आ जाती है कि यहाँ पर फास्ट चार्जिंग के ऑप्शन आपको मिसिंग रहेंगे। तो ये एक छोटा सा अंतर आपको देखने को मिला है। दोस्तों स्क्रीन साइज दोनों में ही सेम है, क्वालिटी भी दोनों में सेम है, 5000 बैटरी भी दोनों में है, लेकिन कैमरे में एक बड़ा अंतर आ जाता है और साथ ही साथ फास्ट चार्जिंग में। अगला देखते हैं कि कौन रहता है इस लिस्ट में, वो रहता है हमारे पास दोस्तों वीवो का Y12 मॉडल। दोस्तों इस Y12 और U10 लगभग एक दूसरे की कॉपी ही है, बस छोटा सा अंतर यहाँ पर आ जाता है इसके प्रोसेसर में और फास्ट चार्जिंग के ना होने में। बात करते हैं सबसे पहले फीचर्स को देखा जाए तो दोस्तों यहाँ पर आपको 6.35 इंचेस की डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। प-, प-, पहले बताए हुए मॉडल्स के ही जैसे ही है, यहाँ पर same display IPS LCD panel रहेगा। वहीं दोस्तों यहाँ पर आपको हीलियो का P22 प्रोसेसर देखने को मिलता है। प्रोसेसर में एक हल्का सा अंतर है। अब आपका ये क्वेश्चन होगा क्या इससे गेमिंग पॉसिबल है या नहीं, तो इसका जवाब मैं आपको बाद में दूंगा। यहाँ पर आपको thirteen plus eight plus, eight plus two mega pixel के कैमरास, ट्रिपल कैमरास देखने को मिलते हैं। सेम आपका U10 की तरह कॉन्फ़िगरेशन यहाँ पर रखी गई है और 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा रहता है। तो दोस्तों यहाँ पे भी आप देख रहे हैं U10 में भी 8 मेगापिक्सल था, यहाँ पर Y11 में भी 8 मेगापिक्सल था और Y12 में भी आपका 8 मेगापिक्सल हो गया है। वहीं दोस्तों पाँच हज़ार एम एच की बैटरी मिल जाएगी, फास्ट चार्जिंग यहाँ से गायब रहेगी। यानी कि दो अंतर अगर हम बड़े-बड़े निकाल दें, एक तो यहाँ पर प्रोसेसर का और फास्ट चार्जिंग का, तो ये लगभग आपका ViVO U10 ही हो जाता है। तो एक ये चीज़ आपको देखनी होगी। लुक में भी कोई बहुत बड़ा अंतर नहीं है। आप हो सकता है दूर से अगर दोनों आ, आपके आमने सामने रख दिए जाए तो हो सकता है पहचान भी ना पाए, लगभग लगभग सेम ही लगते हैं दोनों देखने में। तो ये एक मज़ेदार फीचर रहता है इस मॉडल का। तो अगर आप चाहे तो इसे ट्राई करके देख सकते हैं, लेकिन मेरी सलाह ये रहेगी कि आप फिर ViVO U10 में ही जाइएगा अगर आप Y12 खरीदने का इरादा बना रहे हो तो। अगला चलते हैं दोस्तों, ये थोड़े से आउटडेटेड मॉडल हैं, लेकिन आज भी आप अगर जाएंगे किसी शॉप वगैरह में या फिर ऑनलाइन इसे चेक करते हैं तो ये बिकने के लिए अवेलेबल हैं, यानी कि डिमांड आज भी इनकी है मार्केट में। तो सबसे पहला यहाँ पर मॉडल आता है वीवो का Y91। दोस्तों एकदम बेसिक रेंज मॉडल है, बहुत सस्ते में आपको मिल जाएगा। ये समझिए कि आपको 7000 के आसपास पे करना पड़ेगा और ये मॉडल आपका हो जाता है। फीचर्स की बात करते हैं, बेसिक फीचर है 6.22 इंचेस की आईपीएस एलसीडी डिस्प्ले, हीलियो का P22 प्रोसेसर। वहीं दोस्तों डुअल कैमराज रहते हैं thirteen plus two mega pixel के और 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा रहता है। और दोस्तों चार हज़ार तीस एम एच, लगभग चार हज़ार मानिए, चार हज़ार एम एच की बैटरी देखने को मिल जाती है। फास्ट चार्जिंग यहाँ पर नहीं रहेगी और बहुत अच्छे फीचर्स यहाँ पर मैं नहीं कहूँगा कि बहुत हाई ग्रेड दे रखा होता है आपको, लेकिन फिर भी ठीक ठाक रहती है यहाँ पर इसकी परफॉर्मेंस। कैमरा की बात करते हैं तो एवरेज लेवल कैमरा रहता है, बहुत ज़्यादा उम्दा नहीं होगा जैसा कि अगर आप कुछ सोच रहे हो उसके बारे में, लेकिन फिर भी ओवर इनहेंस इमेज तो देखने को मिलती ही है। वही दोस्तों अगला लिस्ट में हमारे पास आ जाता है, इसी का भाई है, वो है वीवो का Y91i। तो दोस्तों मुझे ऐसा लगता है कि ये मॉडल थोड़ा सा उससे भी थोड़ा सा एकदम ये समझिए कि नीचे आ जाता है थोड़ा सा कैमरा के मामले में, क्योंकि लगभग लगभग सारे फीचर्स वही हैं। यहाँ पर 6.22 इंचेस की I P S L C D panel दे रखा है, हीलियो का पी ट्वेंटी टू प्रोसेसर है, बस कैमरा यहाँ पर आपका सिंगल हो जाता है जो कि आपका 13 मेगापिक्सल का रहता है। 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा रहेगा यहाँ पर अगर, अगर आप देखेंगे। और वही दोस्तों चार हज़ार एम एच, लगभग चार हज़ार तीस एम एच की बैटरी देखने को मिल जाती है। बस यहाँ पर थोड़ा सा कैमरा का अंतर आ जाता है, बाकी लगभग लगभग सेम है। और अब ये पांच फ़ोन जो कि मैंने आपको बताए हैं, Y eleven, Y twelve, U ten और नाइन्टी वन और नाइन्टी वन आई, इनमें से आपको कोई एक फ़ोन चुनना होगा। लेकिन एक क्वेश्चन ये आता है कि मैं अगर ख़रीदूँ तो कौन सा लूँगा। तो दोस्तों मेरा एकदम इरादे एकदम क्लियर हैं कि अगर मैं ऑनलाइन ऑर्डर कर रहा हूँ और मुझे वीवो का U10 अवेलेबल है तो फिर मैं किसी और मॉडल को यहाँ पर नहीं पिक करूँगा, क्योंकि यहाँ पर एक तरीके से आप देखेंगे कि नंबर वन पर मैंने इसको रखा था तो नंबर वन ये निकला भी है। हालांकि ये कोई रैंकिंग नहीं थी, लेकिन फिर भी अगर मैं फीचर्स को देखूँ तो यहाँ पर आपको बेहतरीन देखने को मिलेंगे। तो मैं यहाँ पर ViVO U10 को पिक करूँगा और दोस्तों अगर मेरा सेकंड कोई ऑप्शन आता है तो फिर मैं वीवो का Y12 यहाँ पर पिक करूँगा। आप भी अपनी राय बताइएगा कि अगर आप इनमें से किसी फ़ोन को खरीदेंगे तो वो कौन सा होगा, ये बात आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। वही अगर आप इसमें से बताए गए किसी भी मॉडल की अनबॉक्सिंग वगैरह देखना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएंगे। अगर आप इनके रिव्यूज़ और फीचर्स देखना चाहते हैं तो वेबसाइट के लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएंगे, जहां से आप इसे जाकर चेक कर सकते हैं। फिलहाल तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।